हादुने स्री रामनत कोविन जी, उपरास्टुपकी स्री एम भेक्यान आईडू जी, प्रधानमंत्री स्री नरेंद्रमोटी जी, लक्सोखा के स्पीकार स्री ओम बिल्ला जी, चीफ जस्टीस एन बी रमन्ना जी, सन्मानित सांग्सत्कन, अन्यो महानुभोवं, डेबियों और सोजोन, तथा मेरे प्यारे देशोबासियों, सभी को जोहार, भारत के सर्वच सुम्विधनिक पदपर निर्पाचित करने के लिए, मैं सभी सांग्सोदूं और सभी विधान सभा सुद्धर्शों का हार्डिक आभार्व्यक्त कर, आपका मुद्ध देश के परोणो नागरिकों के विश्वास की अभिव्यक्ति है, मैं भारत के समस्त नागरिकों की आशा, आकांच्या और पधिकारों की प्रतिक इस पवित्र सुम्ष्वासे, सभी देश वासियों का पूरी बिनम्रग्द से अभिनांदन कार्दूं आपकी आत्मियता, आपका विश्वास और आपका सोयो, मेरे लिए इस नई दाइतों का निभाने में मेरी बहुत बड़ी ताकत रहे हैं, मुझे राष्टपति के रूप में देश ने एक ऐसे महत्तोपन कालखन में जुना है, जो भाम अपनी आजादी का अम्रित महस्व म मना रहे हैं, आज से कुछ दिन बाद ही देश अपने साधिनता के 75 वर्ष पुरी करेगा, ये भी एक समयोग है कि जो देश अपनी आजादी के 50 वर्ष का पर्प मना रहा था, तभी मेरे राजनीतिक जीवन की सुरुआत हुई थी, और आज आज आजादी के 55 वर्ष में बस में मुझे ये नाया दाइत तो मिला है, इसे एतिहासिक समय में जो भारत आगले 25 वर्षों के भीजन को हासिल करने के लिए पूरी उच्चा से जूटा हुआ है, मुझे ये जिवेदारी मिलेना मेरा बहुत बड़ा सोभाग्या है मैं देश की एशी पहली राष्टक थी भी हूँ, जिसका जन आजाद भारत में हुआ है हमारे साधिन्ता सेनानियों ने आजाद हिंदूस्तान के हम नागुरिकों से जो अपेख्ञाई की थी उनकी पूर्ति के लिए इस अम्रितकाल में हमें तेज गति से काम करना होगा इन 25 बर्शों में अम्रितकाल की सिधी का रास्ता दो पट्री पर आगे बढ़ेगा सोब का प्र्यास और सोब का कर्तब भारत के उज्जल भविशत की नहीं विकास जात्रा हमें सोब के प्र्यास से करनी है कर्तब यपद पर चलते हुए करनी ही है यानि 26 जुलाइ को कार्गिल विजोई दिवस भी है ये दिन भारत की सनाओ के सर्य और स्यों दोनों का ही प्रतिक है मैं आज देश की सनाओ को तो था देश के समस्त नागरिकों को कार्गिल विजोई दिवस की ऑगृम सुब कामनाई देती देवियों और सुजों मैंने अपनी जीवन जाता पूर्वी भारत में ओडिशा के एक छोटे से आदिवासी गाउं से सुरू की थी मैं जिस प्रिस्ट भूम्री से आती हूँ ओहां मेरे लिए प्रारूम्बिक सिच्चा प्राप्त करना बेक सपने जैसा ही था लेके उने वाधाओं के बाबजूत मेरा संकल ड्रेड रहा और मैं पुलेज जाने वाली अपने गाउं की पहली बेटी दूँँगा मैं जमचातियो समाज से हूँ और वार्ड कामसिलर से लेकर भारत की राष्टपती बनने तो कर अबस्वर मुझे मिला है ये लगतंत्र की जननी भारत वर्षकी महानता है ये हमारे लगतंत्र की ही सक्ती है कि उसमें एक गरीब घर के पैदा हुनी बेटी दूर सुदूर आदिवासी छेत्र में पैदा हुई बेटी भारत के स्वर्बज संभिधानिक पत्तक पहुन सकते रास्तक्ति के पत पहुंचना मेरी व्यक्तिकत उपलब्धी नहीं है ये भारत की प्रत्यक गरीब की उपलब्धी है अमरानीर बाचन इस बात का सुबुत है कि भारत में गरीब सपने भी देख सकता है और उन्हें पूरा भी कर सकता और ये मेरे लिए बहुत संतश की बात है कि जो सधियां से बंचित रहे जो जीवन विकास के लाब से तूर रहे वे गरीब दलीद पिछड़े तो था दिवसी मुझे ये अपना प्रतिवीम देख सकते मेरे इस निर्बाचन में देश के गरीब वा का अशिरबात सामिल है मेरे इस निर्बाचन में पुरानी लीग से हटकर नई रास्ता पर चलने वाले भारत के आज के जिवाओं का सहोस्पी समिल है एसे प्रगतिशिल भारत का नेत्रुत करते हुए आज मैं खूद को गौरबरनित में सुष कर रही हूँ मैं आज समस्त देशब्यासियों को इसे शकर भारत के जुआओं को तो था भारत की मुहिलां को ये विश्वास दिलाती हूँ कि इस पदबर कार्य कारते हुए मेरे लिए उनके हीत सर्व करी होंगे देवियां और सोजन मेरे सामने भारत के राष्टपतिपत की ऐसी महान विरासत है जिसने बिश्व में भारतिय लगतंत्र की प्रतिष्टा का निरणतर मुझभूत किया है देश के प्रत्वम राष्टपति डक्टर राजेंदर प्रसाथ से लेकार स्री रामनाथ को बिंचितों औनेक विभुतियों ने इस पद को सुसभित किया है इस पद के साथ साथ देश ने इस महान परंपरा के प्रतिनी दित्तों का दाईतों भी मुझे सोंपा है सम्दिधान के आलोग में मैं पूरी निस्टा से अपनी कुट्टब्रों का निरवहन करूंगी मेरे लिए भारत के लगतांतिक, सांस्कृतिक आदर्स और सभी देश बाषी हमेशा मेरे उज्जा के स्रोथ तहेंगे देवियों और सोजन हमारे संबिधानी संग्राम में सदिनंता संग्राम में एक राष्ट के तौर पर भारत की नए यात्रा के रूपे का तियार की है हमारा सदिनंता संग्राम उन संगर्षों और बलिदानों की अविर्ळल धारा है जिसने आजात भारत के लिए कितनी ही आजशों और संभवनाओं की स्चाथा पुज्य बापुने हमें सो राज, सो देशी, सच्छोता और सच्टा ग्रहद गारा भारत कर सांस्कृतिक आदोस्चंकी स्तापना का मुआर्गत दिखाया था नेताजी सुभाष चंद्रबस, नेहरूजी, सर्दार पटेल, बाबा साहिब आम्वेदकर, भगत्तिं, सुक्देप, राजगुरु, चंद्रशेकर आजाद जेशे अनकीनि साधिन तस सन्यानियोन हमें राष्ट की सभिमान को सर्व परियराखने की सिख्छा दी थी राणी लोच्मीबाई, राणी बेलू निचियार, राणी गाई दिनलू और राणी चेन्नी माजेश अनेको विरांगोनावनी राष्ट इच्छा और राष्ट निर्मार में नारी सक्तिकी भुमिकांको नेई उज्जा दी है संथल क्रांती, पाईक क्रांती से लेकर कौल क्रांती और भील क्रांती ने शतंत्र तरसंगरामें आदिवासी जुगदान को और सोषक दिया सामाजीक उत्वान एबंग देश प्रेम के लिए धर्तिया भभवान विश्टा मुंदाजी के वलिदान से हमें फ्रेरोना मिली थी मुझे खुशी है कि आजादी की लगाई में जन्जातियों समुदाई के योगदान को समर्पीत औनेक मियूजयम देश भर में वनवाय जा रहा है देवियों और सोजन एक संग्सोदियों लगतंत्रों के रुप में वजहतर वोर्ष में भारत ने प्रगोती के संकल्पों सोहभागिता एबंग स्वर्ब सम्मत्री से आगे बढ़ाया है विविधताओं से भरे अपने देश में हम उनेक भासा, धर्म, संप्रदा, खानपान, रहन सेहन, प्रिती रिवाजयों का अपनाती हुई एक भारत, स्थेस्ट भारत की निर्माण में सक्रिया है आजादी के पचहतर में बोस के अफसर पर आया है अम्रुद काल भारत के लिए नए संकल्पों का काल खंग है आज में इस नए जूग के स्वागत में अपने देश को नए सोच के साथ तत्पर और तेयार देख रही हुई भारत आर हर छेत्र में विकास का नाया अध्याए जोड रहा है पर नाम हमारी के वैशिक संखट का सामना कन्ने में भारत ने जिस तरह का समर्थ दिखाया है उसने पूरे विश्व में भारत की साथ बढ़ाया है हम हिंदुस्तानियों ने अपने प्रयासों से नसित इस बैसिक चुनकी का सामना दिया बल्कि दुनिया के सामने नई मापदोन भी स्टापित की कुछी दिन में कुछ दिन पहले भारत ने कोरोना वैक्सिन की 200 क्रोड डोज लगाने का किर्दीमान इस पूरी लड़ाई में भारत के लोगों ने जिस सहयों साहोस और यक्सोहयों का परिचय दिया वो एक समाज के रूप में हमारी बढ़ती हुई सक्थी और संबेद्धन सिल्टा का प्रती थे भारत ने इन मुश्किल हलात में ना केवल खूद को संबला बलकि दुनिया की मदद भी की कुरानाम हमारी से बने माहुल में आज दुनिया भारत को नई विश्वास से देख रही है दुनिया की आर्थिक स्थित्ता के लिए सप्लाइजन की सुगमता के लिए और बैसिक सांती के लिए दुनिया को भारत से बहुत उमीद है आगामी महिनों में भारत अपनी अध्यक्ष्वता में G20 ग्रूप की मेजबानी भी कनने जा रही है इसमें दुनिया के 20 बड़े देश भारत की अध्यक्ष्वता में बैसिक विश्वयों कर मन्थन करेंगे मुझे बिश्व से भारत में होने बाले इस मन्थन से जो निशकर्ष और नितिया निधरित होंगे उनसे आने बाले दोसों को की दिशा तैख होगी देभी और सोजन दोसों को पहले मुझे रायरोंपूर में श्री औरविंदो इंटिग्राल स्कूल में सिख्षक के रूप में कार्य करने का अपसर मिला था कुछी दिनों के बाद श्री औरविंदो जी की एक सो पोचास में जनम जनती मनाय जाएगी सिख्षा के बारे में स्री औरविंदो के विचारों ने मुझे निरनत और फ्रेरिद किया है जन प्रतिनदी के रूप में विभिन पोदों को और कार्य करते हुए और फिर राजपल के रूप में भी मेरा सिख्षों सुस्तानों के साथ सक्रियों जुडाव रहा है मैंने देश के जुबाओं के उस्सा और आत्मोबल को करिब से देखा है हम सभी के स्रधेयो पर्टॉल जी कहा करते थे कि देश के जुबाओं जो आगे बढ़ते हैं तो वो इसी अपने ही भाग्य नहीं बनाते बलकि देश का भी भाग्य बनाते हैं आज हम इसे सोच होते देख रहे हैं भोकल पर लोकल से लेकर डिजिटाल इंडिया तक हार छेत्रों में आगे बढ़ रहा आज का भारत विशो के साथ कदम से कदम मिलाकर वज्जो की क्रांती 4.0 के लिए पूरी तरा भारत देख रहे हैं रेकोर्ड संखा में बन रहे स्टार्ट आप्स में नए नए इनवेट्स में दूर सुदूर छेत्रों में डिजिटाल टेकनोलोजी की सिक्यार योता में भारत के युवाओं की बड़ी भूमिका है बीती बर्समें भारत ने जिस तरह मोहिला ससक्ति करण के लिए निल्नों लिए है नीतिया बनाए गिये है इससे भी देश में एक नए सक्ति का संचार हुआ है मैं चाहती हूँ कि हमारी सभी बेहने पाबेटियां अधिक से अधिक सोशक्तों तो थावे देश के हार छेत्रों में अपना योगदान बढ़ाती रहे हूँ मैं अपने देश के जुबाओं से कहना चाहती हूँ कि आप नाकेबल अपने भविशो का निर्मन कर रहे हैं वलकि भविशो के भारत की नीभी रात रहे हैं देश के रास्टोपती के तोर पर मेरा हमेशा आपको पूरा सोव्योग रहेगा देबियो और सुजो विकास और प्रगति सिल्ता का अर्थ निरंत और आगे बढ़ना होता है लेकिन साथ ही अपने अतित का ज्यान भी उतना ही आवस्यों के आज जो विशो सास्टेनेबल प्लानेट की बात कर रहे हैं तो उसमें भारत की प्राचिन परुम्परा हमारी अतित की सास्टेनेबल लाइश्टाइल की भुमी का और बढ़ जाती है मेरा जन तो उस जन जातियों करुम्परा से हुआ है जिसने हाजारों बोस से प्रपुति के साथ तालमेल बनाका जीवन को आगे बढ़ाया मैंने जंगल और जलासोयों के महत्तों को अपनी जीवन में मेहसूस किया है हम प्रपुति से जरूरी संसाधन लेते हैं और उतनी ही स्रद्धा से प्रपुति से सेभावी करते हैं यहां संभेदल सिल्टा का आज बशिक वनिर्यायोता बन बिया है मुझे इस बात की प्रसंता है कि भारत पर्यावणों सोरक्षण के चेत्रों में बिश्चो का मार्गदर्शक बन रहा है देवियों और सोजन मैंने अपने अप्तोक के जीवन में जोन सेभा में ही जीवन की साथ्थोक्ता को अनुभव किया है स्री जगनाथ खेत्र की एक प्रख्यात को भी भीमभवई जी की पविता की एक पंक्ती है मो जीवन पचेन और के पड़ी थाओ जगत उधारो अपने जीवन के हीद और हीद से बड़ा जगत कल्नाण के लिए कार्या कान दाए जगत कल्नाण की इसी भावना के साथ में आप सोब के विश्वास पर खरा उतारने के लिए पूरी निस्टा वा लगन से काम करने के लिए सोधेव तत्पर रहुने है आए हम सभी एक जूठ हो कार समर्पित भाव से पत्तव्य पत्तपर आगे बढ़े तो था वही हो अपसाली वा आत्मों निर्वर भारत का निर्मारत ज़न्यवार जयगी जयगी